Amar Jawan Jyoti extinguished. हाल ही में India Gate के पास जलने वाली Amar Jawan Jyoti को पूरी तरीके से खत्म करके उसे National war memorial की जो टॉर्च है उससे मर्ज कर दिया गया है। बट ऐसी क्या ज़रूरत थी जिस वजह से Amar Jawan Jyoti को खत्म किया गया और इंडियन war memorial क्या है, इसी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। बात करें Amar Jawan Jyoti की, तो यह 1971 से पिछले 50 साल से एक इटरनल फ्लेम है जो कि India Gate के नीचे जलते आ रहा है और इसे 22 जनवरी को National war memorial की टॉर्च में मर्ज कर दिया गया है। और Amar Jawan Jyoti की जो आग है India Gate के पास, उसे हमेशा के लिए बुझा दिया गया है। यह सारा काम एक सेरेमनी के तहत 21 जनवरी को किया गया, जिसमें हमारे integrated defence staff chief air marshal Balbhadra Radhakrishna के द्वारा Amar Jawan Jyoti की फ्लेम को वॉर मेमोरियल की फ्लेम से मिला दिया गया। यह फ्लेम Amar Jawan Jyoti से तकरीबन 400 मीटर दूर पर बने National war memorial की टॉर्च में लाई गई है और Amar Jawan Jyoti को हमेशा के लिए खत्म कर दिया गया है। अगर Amar Jawan Jyoti की हिस्ट्री के बारे में बात करें तो जब हमारा 42 मीटर ऊंचा India Gate बनाया गया था, जो कि बेसिकली फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो हमारे सोल्जर्स मारे गए थे और थर्ड एंग्लो अफगान वॉर में जो सोल्जर्स मारे गए थे उनकी याद में बनाया गया था, तब यहाँ पे Amar Jawan Jyoti नहीं होती थी। तब केवल India Gate पे जो जवान शहीद हुए थे उनके मात्र नाम लिख दिए गए थे। Amar Jawan Jyoti को बेसिकली 1972 में इंडिया और पाकिस्तान की जो बांग्लादेश वाली वॉर हुई थी उसके बाद जोड़ा गया था, जिसमें एक इन्वर्टेड गन रखी गई थी जिसके ऊपर एक सोल्जर का हेलमेट भी था और चार अलग-अलग फ्लेम जलाने के लिए चैम्बर्स बनाए गए थे, जिनमें से एक चैम्बर्स हमेशा जलता रहता था। तो बेसिकली 1971 की वॉर में जो तकरीबन 3843 सोल्जर्स की हम लोगों ने जान खोई थी, उनके ट्रिब्यूट में हमने Amar Jawan Jyoti को India Gate के नीचे बनाया था। पहले क्या होता था, हमने देखा है कि जितने भी हमारे सर्विस चीफ हैं, इवन दो Republic day पर प्राइम मिनिस्टर भी यहाँ पे शहीदों को ट्रिब्यूट देने आते थे, बट 2019 में जब न्यू वॉर मेमोरियल का इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा किया गया, तब से यह पूरी सेरेमनी को न्यू वॉर मेमोरियल पे शिफ्ट कर दिया गया था। यहाँ हम बात करें National war memorial की, तो 2019 में इसे पीएम मोदी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। और हम जानते हैं कि 1947 के बाद इंडिया की जितनी भी वॉर्स हुई हैं उसमें जितने भी सोल्जर्स को हम लोगों ने खोया है, इवन दो गलवान वैली के कॉन्फ्लिक्ट जैसे कि चीन के साथ में हो गया, और इवन दो और भी अन्य अन्य कॉन्फ्लिक्ट जो कि आतंकवादियों के साथ में हुए हैं और जिनमें हमने अपने जवानों को खोया है, उन सभी के नाम National war memorial की प्लेटों पर लिखे गए हैं। बेसिकली इसको बनाने का मकसद यही था कि जब जब इंडिया ने अपने सोल्जर्स को वीरगति में खोया है, उन सभी का नाम एक जगह पे एकत्रित करके उन्हें प्रॉपर ट्रिब्यूट दिया जा सके। और इसी के चलते National war memorial में 26,000 से ज़्यादा इंडियन सोल्जर्स के नाम लिखे हुए हैं। यह मेमोरियल India Gate से तकरीबन 400 मीटर दूर है और इसके बीच में तकरीबन 15.5 मीटर का एक स्तंभ भी बनाया गया है, जिसमें एक इटरनल फ्लेम भी जलाई गई है।
अगर इसके डिज़ाइन की बात करें तो यह चार अलग अलग सर्कल्स के रूप में बनाया गया है, जिसमें अंदर वाले सर्कल को अमर चक्र, उसके बाद वीरता चक्र, उसके बाद त्याग चक्र और सबसे बाहर वाले सर्कल को रक्षा चक्र कहा जाता है। और तीसरे नंबर का जो त्याग चक्र है उसमें ही सारे सोल्जर्स के नाम ग्रेनाइट टैबलेट्स पर गोल्डन लेटर्स में लिखे हुए हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि क्या जरूरत थी इस फ्लेम को आपस में मर्ज करने की। तो जितने भी ऑफिशियल सोर्सेस हैं वह हमें बताते हैं कि पहले हमारे पास में कोई भी एक डेडिकेटेड वॉर मेमोरियल नहीं था जिसमें हम सारे मिलिट्री पर्सनल्स को ट्रिब्यूट दे सकें, और अब जब यह डेडिकेटेड म्यूजियम है तो हमें जरूरत नहीं है कि हम दो अलग अलग फ्लेम्स को जलाएं, इसीलिए इसको मर्ज किया जा रहा है। हालांकि 2019 में यह तय किया गया था कि Amar Jawan Jyoti और वॉर मेमोरियल की फ्लेम दोनों की दोनों जलती रहेंगी, बट बाद में सरकार ने यह फैसला लिया कि इन दोनों को अलग अलग जलाने का कोई सेंस नहीं है और इन दोनों को एक साथ मर्ज कर दिया जाएगा। इवन दो जिन लोगों का नाम India gate पे लिखा हुआ भी है उनका नाम भी National war memorial की प्लेटों पे लिख दिया गया है, इसलिए एक अलग डेडिकेटेड फ्लेम जलाने की कोई ज़रूरत नहीं है और इन दोनों को आपस में ही मर्ज कर दिया गया है। और इसी के साथ साथ India gate के पास में जो कैनोपी बनी हुई है वहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जी का स्टैचू भी लगाया जा रहा है। हालांकि इस कैनोपी की बात करें तो 1968 से पहले यहाँ पे किंग जॉर्ज फिफ्थ का स्टैचू हुआ करता था, जो कि बाद में 1968 के आते आते हटा दिया गया था और तब से ही यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जी के स्टैचू को लगाने की मांग होती आ रही है। इवन दो 26 जनवरी को होने वाली परेड के दौरान भी इनका एक होलोग्राम यहाँ पे लगाया जाएगा, जिससे इनका स्टैचू बनने से पहले ही इन्हें प्रॉपर ट्रिब्यूट दिया जा सके। हालांकि विपक्ष और काफी सारे इंस्टीट्यूशन यह सब करने के खिलाफ भी हैं। उनका कहना यह है कि सरकार अपने पॉलिटिकल फायदों के लिए हिस्ट्री के साथ में छेड़छाड़ कर रही है, बट आगे आने वाले बदलाव कैसे होते हैं यह तो समय ही बताएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।